औरंगाबाद के Shreya को न्याय दिलाने के लिए तेजस्वी प्रसाद यादव ने मोर्चा खोल दिया है। दरअसल एक के बाद एक कई बड़े राजनेता लगातार औरंगाबाद के नबीनगर के खैरा गांव पहुंच रहे हैं और ऐसी अब इसी कड़ी में Tejashwi Yadav जो नेता प्रतिपक्ष हैं उन्होंने भी अब मोर्चा खोल दिया है। देखिए Tejashwi Yadav इससे पहले लगातार आपराधिक घटना के मामलाओं को अपने फेसबुक हैंडल पर शेयर कर रहे थे और अब खासकर Shreya को लेकर उन्होंने साझा की अपने फेसबुक हैंडल पर। देखिए वह फेसबुक हैंडल पर शेयर करते हुए यह लिखते नजर आ रहे हैं कि औरंगाबाद के नबीनगर में कोचिंग के लिए निकली 16 वर्षीय छात्रा की अपहरण उपरांत हत्या प्रदेश में व्यापांत जंगल राज का प्रत्यक्ष प्रमाण, दोषियों को गिरफ्तार नहीं किया जाना कुशासन और प्रशासनिक अराजकता का प्रतीक है। तो देखिए अब Tejashwi Yadav ने भी मोर्चा खोल दिया है एक तरीके से सरकार के खिलाफ। वह यह लिखते नजर आ रहे हैं कि दोषियों को गिरफ्तार नहीं किया जाना कुशासन और प्रशासनिक अराजकता का प्रतीक है। देखिए बीते दिनों 11 तारीख को छात्रा Shreya अपने घर से निकलती है कोचिंग में पढ़ाई करने के लिए और उसके बाद जब वह घर वापस नहीं लौटती है तो उसके माँ, उसके परिवार वाले लगातार खोजबीन करते हैं और खोजबीन करने के बाद जब लड़की का पता नहीं चल पाता है, थक हार कर वह थाने पहुंचते हैं, प्राथमिकी दर्ज होती है और प्राथमिकी में तीन अभियुक्तों को नामजद कराया गया है। हालांकि गायब छात्रा की मां प्राथमिकी में तीन नामों को अभियुक्त बनाई है और ऐसे में लगातार पुलिस प्रशासन की ओर से तफ्तीश किया जा रहा है। कई बड़े राजनेताओं का पहुंचना जारी है। एक और औरंगाबाद के पूर्व सांसद सुशील सिंह हो, चाहे वो काराकाट के सांसद राजाराम सिंह हो, पवन सिंह जो कि भोजपुरी के पावर स्टार कहे जाते हैं, वह भी लगातार मामले को उठा रहे हैं। और देखिए अब Shreya कांड में बड़ा मोर्चा Tejashwi Yadav ने उठा दिया है। Tejashwi Yadav नेता प्रतिपक्ष हैं और वह लगातार आपराधिक मामलाओं को लगातार फेसबुक पर उठा रहे थे और अब एक बार फिर से Shreya मामले को उन्होंने उठाया है। और देखिए जिस तरीके से लगातार पुलिस प्रशासन द्वारा तफ्तीश की जा रही है। हालांकि पुलिस प्रशासन का क्या कुछ कहना था वह भी आपने कल के वीडियो में सुना था। और अब देखिए Tejashwi Yadav ने Shreya कांड को उठाया। अब आगे देखना होगा आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है, यह भी देखना दिलचस्प है। तब तक के हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।